प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज फिर से प्रभु ने इस तरह से जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभु का बहुत अधिक शुक्रगुजार हूँ। पिछले हफ्ते जैसे मैंने याद दिलाया था, मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि हिंदी भाषी विश्वासियों के आत्मिक पोषण के लिए जरूरी इलेक्ट्रॉनिक पुस्तकें लिखना, प्रोड्यूस करना और उनको डिस्ट्रीब्यूट करना, ये मेरे जीवन के एक बहुत बड़ी जीवन की बुलाहट है। पिछले हफ्ते जो भी पुस्तकें मैंने रिलीज की थी, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों ने उसको डाउनलोड कर लिया होगा और पढ़ लिया होगा। डाउनलोड करने में एक मिनट भी समय नहीं लगता है, पढ़ने में दस मिनट भी नहीं लगते हैं, लेकिन ये जो ग्यारह मिनट आप निवेश करते हैं, ये आपके जीवन को एड़ी से चोटी तक बदल सकता है और बदलेगा, क्योंकि प्रभु का वचन एक जीवित प्रबल दोधारी तलवार से अधिक तीखा है और जब हम उसको पढ़ते हैं तब वो हमारे जीवन पर असर डालता है। इसलिए मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, मैं जो हिंदी बुक्स प्रोड्यूस करता हूं उनको कृपा करके डाउनलोड कर लें। संयोग की बात है कि कमरे की सफाई करते समय मेरे पीछे जो नसेनी रखी है वो हटाना मैं भूल गया। शायद प्रभु की इच्छा थी। अचानक अभी मैंने देखा कि अरे बाप रे, वो नसैनी तो वहां छूट गई, बाकी तो सब जो पीछे जो भी आपत्तिजनक चीजें हैं वो सब हटा दी। प्रभु ने नसैनी ही क्यों भुला दी? शायद आप सबको ये याद दिलाने के लिए कि कोई भी व्यक्ति नसैनी रखता है तो उसके सबसे ऊपर की जो सीढ़ी है पैर उस पे नहीं रखता है।
सबसे ऊपर तक की सीढ़ी पर जाने के लिए पहले सबसे नीचे की सीढ़ी पर पैर रखते हैं, उसके बाद अगली सीढ़ी, इस तरह से सबसे ऊपर पहुँचते हैं। शायद ये याद दिलाने के लिए एक ऑब्जेक्ट लेसन के रूप में प्रभु ने उसको वहाँ रखवा दिया और मैं भूल गया कि इसे हटाना है। तो कल को कोई आपत्ति करे कि सर आप भूल गए, उसके पहले ही मैं सफाई दे दूं कि इसके पीछे जरूर प्रभु का लक्ष्य है। आत्मिक जीवन में हम में से हर व्यक्ति चाहते हैं कि हम नसैनी के एकदम से ऊपर पहुंच जाएं। पहली सीढ़ी चढ़े बिना आप दूसरी पे नहीं जा सकते और दूसरी के बिना तीसरी पे नहीं जा सकते। इस कारण ये जो पुस्तकें आपके लिए उपलब्ध करवाई जा रही हैं, जो अपने आप में कोई आसान काम नहीं है, इनको डाउनलोड करके पढ़ लें और दूसरों के साथ साझा करें, बांटें। कितनी सारी उल्टी चीजें, उल्टी सीधी चीजें हम लोग शेयर करते हैं, क्यों ना ऐसी चीजों को अधिक उत्साह के साथ शेयर करें जो प्रभु के वचन को सीखने में हमारी मदद करता है। मैं आ, कई लोगों ने मुझे पिछले हफ्ते लिखकर इन सारी पुस्तकों की जो इसके पहले भी बांटी गई है उनकी मांग की। आप में से यदि ऐसा कोई व्यक्ति है जिसने हिंदी में इन सभी पुस्तकों को प्राप्त नहीं किया है तो मुझे एक व्हाट्सएप संदेश भेज दें। मेरा नंबर नोट कर लें। मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero. फिर से मैं उसे दोहराता हूं, triple nine five one nine eight six nine zero. इन पुस्तकों को प्राप्त करके इनको नियमित रूप से पढ़ना ना भूलें। आ, जो माँ बाप यहाँ पर हैं और जो बच्चे हैं उनको याद दिलाना चाहता हूं कि चार सीरीज है जिसमें एक है बाइबल इतिहास माला। इसमें सृष्टि से लेकर शाश्वत काल में प्रवेश करने तक बाइबल में जो इतिहास दिया है वो चित्रों की मदद से बताया जाएगा। तो माँ बाप याद रखें, ये बच्चों को देना ना भूलें, बच्चे याद रखें, इनको पढ़ना ना भूलें, इस सभी को अनुग्रह मिलेगा। मैंने पिछले कई हफ्तों पहले से जो विषय का टाइटल दिया है वो है लापरवाह पिता बर्बाद बच्चे।
पिछले तीन चार हफ़्ते मैंने ये बात याद दिलाई थी कि हम में से बहुत सारे लोग हैं जो चाहते हैं कि हमारे बच्चे परमेश्वर के रास्ते पर चलें, लेकिन सिर्फ़ चाहना ही चाहना है। उसके लिए हम में से हर व्यक्ति को जो करना है, वो हम में से कई लोग नहीं करते हैं। इसके बहुत सारे उदाहरण मैंने पिछले दिनों दिए थे। आज मैं एक और उदाहरण देना चाहता हूँ, जो भारतीय समाज में काफ़ी व्यापक है। भारतीय समाज में कुछ चीज़ें हैं जिनका चलन पिछले 100-200 साल से हो रहा है और इन चीज़ों ने हमारे पारिवारिक जीवन को बर्बाद कर दिया है। इतना ही नहीं, स्कूल के जीवन को भी बर्बाद कर दिया है। इन दोनों में काफ़ी समानता है और इन दोनों बातों को जानना ज़रूरी है। मैं जब स्कूल में पढ़ता था, तब हमारे एक सर थे सुरंगे सर। सुरंगे सर को देख के इवन भूत प्रेत भाग जाते थे। क्यों? सर की सिर्फ़ एक फिलॉसफी थी, जो भी सामने पड़ जाए, वो कुछ भी कर रहा हो, भला या बुरा, सही या गलत, उसको पकड़ लो और संटी से ऐसा, ऐसी पिटाई लगाओ, ऐसी पिटाई लगाओ कि वो बस गिर पड़े। और सुरंगे सर की आदत थी ये, कोई भी विद्यार्थी उनकी नज़र में पड़ जाए, वो कुछ भी कर रहा हो, उनका प्रश्न ये होता था, क्यों बे इधर आ, तू क्या कर रहा है? तो यदि वो बोले कि सर मैं क्लास में जा रहा हूँ, नालायक, क्लास में जाने के लिए अभी समय मिला है क्या? अच्छी तरह से पिटाई। यदि कोई कहे कि सर मैं पानी पीने के लिए, नालायक पानी पीने के लिए जा रहा है, पढ़ाई करने की तेरी इच्छा नहीं होती। मतलब उनकी नज़र में विद्यार्थी हर समय हर कार्य में गलत था और इसलिए उस विद्यार्थी को सुधारने का एकमात्र तरीका यह था कि जमकर ऊपर से नीचे तक उसकी उसकी पिटाई लगाई जाए। मुझे अभी भी याद है, दूर से वो दिख जाते थे तो हम लोग कैसे रास्ता बदल कर भाग लेते थे। इस तरह के कई विद्यार्थी थे, इस तरह के कई अध्यापक थे। सवाल यह है कि वो काहे को पिटाई करते थे, काहे को पीटते थे?
ये फिलॉसफी थी। आज से कुछ दशाब्दी पहले तक विद्यार्थियों की, अध्यापकों की फिलॉसफी थी कि विद्यार्थी पढ़ाए लिख, पढ़ाने लिखाने के लिए थोड़ी या पढ़ने लिखने के लिए थोड़ी स्कूल आते हैं, और यदि आते भी हैं तो जम के पिटाई करो, वो अपने आप जो है सुधर जाएँगे। ऐसा नहीं होता है। इन अध्यापकों के कारण कितने सारे विद्यार्थियों का विद्या से ध्यान हट गया, दिल में डर भर गया, भय भर गया, भय भर गया, और विद्या से या एजुकेशन से उनका ध्यान हट गया। यही फिलॉसफी कई बार घरों में भी लोग पालन करते थे, ए, लेकिन इसका क्या असर होता है उसका एक उदाहरण मैं देना चाहता हूं। मेरा बेटा कुछ ओवर एक्टिव था। ओवर एक्टिव मीन्स ऐसे बच्चे भी होते हैं जो कभी भी एक काम नहीं करते, वो एक करते हैं, दूसरा करते हैं, तीसरा करते हैं, चौथा करते हैं, पांचवा करते हैं। अध्यापक चाहते हैं कि विद्यार्थी एक जगह खंबे के समान बैठा रहे। कई विद्यार्थी ऐसा नहीं करते। बेटे के स्कूल में एक नई टीचर आई, उनको नहीं मालूम था कि कौन बच्चा कैसा है। उनको ये नहीं मालूम था कि ये लड़का कुछ ओवर एक्टिव है। उनको तो वो बच्चे अच्छे लगते थे जो बस चुपचाप बैठे रहते थे। जब बेटे की ये जो भाग दौड़ की आदत उन्होंने देखी तो उन्होंने बुला के उससे कहा, तू मूर्ख है, तू नालायक है, इत्यादि इत्यादि। आज तक स्कूल में कभी किसी ने उससे ऐसा नहीं कहा था। घर पहुंचा, बहुत ही ज्यादा गुमसुम हो गया। दो दिन में वो लगभग डिप्रेशन में चला गया। उस समय मैं ग्वालियर में नहीं था। तुरंत वाइफ ने मुझे एक लेटर लिखा कि एक नई टीचर आई है, वो अपने बेटे के स्वभाव को नहीं जानती हैं और इस कारण आ, उन्होंने बेटे से ऐसा ऐसा बोला है जिसके कारण वो डिप्रेशन में आ चुका है। दूसरी में पढ़ता था शायद या तीसरी में। तुरंत मैंने एक लेटर टाइप करके प्रिंसिपल को भेजा। ये सब मेरे ही सहकर्मी थे, प्रिंसिपल मेरी सहकर्मी थी। मैं उसी स्कूल का पढ़ा हुआ हूं, उसी स्कूल में मैंने नौकरी की और बेटा जिस डिवीजन में पढ़ता था उसका आरंभ जिन टीचर्स ने किया उसमें से एक मैं भी था, इसलिए वहां काफी अच्छी पकड़ थी।
तो प्रिंसिपल को एक जो लेटर भेजा, उस लेटर को पढ़ के प्रिंसिपल बुरी तरह से डर गई। उन्होंने ले जाके मैनेजमेंट के सेक्रेटरी को दिया। मैनेजमेंट के सेक्रेटरी ने उस लेटर को पढ़ के कहा कि यदि हमारे अध्यापक बीसवीं शताब्दी के तौर तरीके नहीं जानते हैं तो हमसे कहीं गलती हुई है। उन्होंने तुरंत अध्यापकों के लिए तीन दिन की ट्रेनिंग घोषणा कर दी और बाकायदा उन्होंने तीन दिन ट्रेनिंग दिया। और ये जो हेड मिस्ट्रेस है, इन्होंने जाके चुपके से उस अध्यापिका के कान में बोला आपको दो बातें मालूम होनी चाहिए, ये बच्चा बड़ा इंटेलिजेंट है, इसलिए वो एक जगह नहीं बैठता है, आप थोड़ा सा समय दीजिए और वो आपके क्लास में शांति के साथ बैठ जाएगा। दूसरी बात उन्होंने कहा कि इस बच्चे के पिताजी जो हैं, उन्होंने भी मिलके इस स्कूल में ये डिवीज़न आरंभ किया है, जो कि बहुत ही प्रेस्टिजियस डिवीज़न था, और इसलिए उनका हम, वो हमारे परिवार के, अपने ही परिवार के हैं। फल क्या हुआ? उस टीचर ने बेटे को बहुत अधिक स्नेह करना शुरू किया, उपेक्षा के बदले स्नेह करना शुरू किया। केरल में भी बीस बाईस दिन की मिनिस्ट्री के बाद जब मैं पहुँचा तो मैं स्कूल गया। वहाँ मुझे किसी से कोई अनुमति की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, इतनी चलती थी। सीधे मैं उसी क्लास में गया जिसमें मेरा बेटा है। देखा तो टीचर बैठ के रजिस्टर में कोई काम कर रही हैं, सब बच्चे जो है वो उनको कुछ होम क्लास वर्क दिया गया, क्लास वर्क कर रहे हैं, और बेटा उस टीचर के पैरों पर, अक्षरशः पैरों पर बैठकर अपना होमवर्क कर रहा है। घर आके उसने मुझे बताया, डैडी वो टीचर मेरी सबसे अच्छी टीचर हैं। जिस टीचर के कारण बेटे को डिप्रेशन हुआ था, उस टीचर के के बारे में वो जब उन्होंने उससे स्नेह करना शुरू किया तो उसका कहना था कि वो मेरी सबसे अच्छी टीचर है। अनावश्यक डांट फटकार, बिना गलती समझाए समझाए बिना डांट फटकार, उसका असर लोगों के ऊपर मानसिक डिप्रेशन का होता है। लेकिन उसी बच्चे को यदि प्यार से बताया जाए, बेटा पढ़ने के लिए आए हो, भागोगे फिरोगे, पढ़ाई कब करोगे, बड़ा आदमी कब बनोगे, अफसर कब बनोगे, तो बच्चा उसके बारे में सोचता है। ये उदाहरण मैंने विस्तार से इसलिए दिया कि पारिवारिक जीवन के बारे में सौ सिद्धांत बताए जा सकते हैं, लेकिन जब तक उन सिद्धांतों की व्याख्या व्यावहारिक तरीके से ना करें, तब तक कहाँ पर किस चीज़ को लागू करना है, ये हम समझ नहीं पाते हैं। भारतवर्ष में पिछले 100-200 साल से ये एक फिलॉसफी रही है, बच्चों को मारो, पीटो, कूट दो। मेरे एक अध्यापक तो बड़ा घमंड, बड़े घमंड से बोलते थे, आज मैंने जो है पाँच विद्यार्थी को कूट दिया। अरे भैया, वो कोई गेहूँ है क्या या चावल है क्या जिसे आप ओखली में कूट रहे हैं? वो एक मनुष्य है। यदि वो टीचर मसीही हो तो उससे मैं कहना चाहूँगा, परमेश्वर के स्वरूप में सृष्टि किया हुआ एक व्यक्ति है, उसको कूटने की ज़िम्मेदारी थोड़ी तुमको दी गई है, उसको आदमी बनाने की ज़िम्मेदारी दी है। जब ज़रूरी हो अनुशासनहीनता करे तो सजा दो, सजा देना बात अलग है, कूटना बात अलग है। लेकिन ये जो फिलॉसफी है ये स्कूलों में भी थी और घरों में भी थी। मैं इस तरह के एक पारिवारिक पृष्ठभूमि से आया हूँ जहाँ कूटने पीटने को बहुत गंभीरता से लिया जाता था। मेरे दादाजी अपने बच्चों से ऐसा कड़ा व्यवहार करते थे, ऐसा कड़ा व्यवहार करते थे कि शाम के समय जब उनको आते हुए देखते थे, वो एक अस्पताल में चैपलियन थे, प्रभु की सेवा करते थे। शाम को जब वो घर से दो फरलांग दूर होते थे तो उनके सारे बच्चे ऐसे गायब हो जाते थे जैसे गधे के सिर से सींग। ऐसा उनका भय उनके मन में था। नब्बे साल की उम्र में जब मेरे दादाजी की मृत्यु हुई तो मेरे पापा वहाँ थे। हम लोग उस समय ग्वालियर में थे, पापा उस समय केरल में थे। दादाजी का जो जो मृत्यु के बाद जो भी उनका फ्यूनरल हुआ, उसका संचालन मेरे पापा ने किया। और पापा ने उस समय एक वाक्य बोला जो मैं कभी नहीं भूल सकता। नब्बे साल के मेरे बाप के चेहरे पर सीधे सीधे नज़र डालने की हिम्मत आज हुई है। मतलब नब्बे साल की उम्र तक पापा का ऐसा भय जो किसी डाकू या लुटेरे से भी नहीं होता या हत्यारे से भी नहीं होता। नब्बे साल की उम्र में जब दादाजी जब वहाँ पर डेड बॉडी उनकी पड़ी थी, तब पापा ने पहली बार उनके चेहरे पर नज़र डाली। ऐसा भय था उस पीढ़ी में। ये एक फिलॉसफी है जो आज बहुत आया, बहुत एरे हिंदुस्तानी परिवारों में है कि बच्चों को मार पीट के, कूट के अत्याधिक भय के साथ दबा कर रखना चाहिए। ये परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है। मेरे फादर भी ऐसा ही करते थे। कोई भी बात हो, समझ में नहीं आ रहा कि मुझसे गलती कहाँ हुई, लेकिन उन्होंने अपना बेल्ट उतारा और बेल्ट से मेरी पिटाई करते थे। मैं एक घटना आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आप कहेंगे कि बाप की बुराई करता है कि ये ना तो बाप की बुराई हो रही है, ना माँ की बुराई हो रही है। व्यावहारिक जीवन में जो घटनाएँ हुई हैं, उन घटनाओं को आपके सामने रख कर उनका विश्लेषण किया जा रहा है। मेरे चर्च में एक जवान था जो हिंदुस्तान का बहुत प्रसिद्ध अभिनेता बन गया। born अगेन था, उसने प्रभु को ग्रहण किया था, उत्साही था, मुझसे शायद दो साल छोटा था। आप सब लोग उसका नाम जानते हैं, अनिल कपूर। भाई रणजीत आज जिस मंडली में सेवा करते हैं, अनिल कपूर कभी उस मंडली का सदस्य हुआ करता था, संडे स्कूल का विद्यार्थी था, मुझसे एक क्लास जूनियर पढ़ता था। एक परिवार उसको ग्वालियर लाया था। जब उसने प्रभु को ग्रहण किया तब एक परिवार उसको ग्वालियर लाया और तीन साल उन्होंने उसको ग्वालियर में रखा। लेकिन मेरे पापा कभी पसंद नहीं करते थे कि मैं उससे बात करूँ। वो अपने आप में इतना प्यारा बच्चा था, स्नेह से भरा परिपूर्ण था कि उसको छोड़ने की इच्छा नहीं होती थी और घर के बगल में ही रहता था। मेरा घर और हमारा घर और उनका घर लगा हुआ था, एक ही बाड़े में था। तो अक्सर फ्री टाइम में मैं उससे मिलने के लिए चला जाता था, डर डर के कि पापा ना आ जाएँ। और कई बार क्या होता था कि बात कर रहे हैं, पापा आ गए, पापा ने देखा कि मैं उससे बात कर रहा हूँ, बस कान पकड़ के अंदर ले गए, नालायक, मैंने तुझसे कहा था ना कि उससे बात ना किया कर। उसके बाद बेल्ट से जम के पिटाई। सवाल यह है।
उन्होंने कभी मुझे बताया क्या कि उससे बात क्यों ना करूँ? मेरे समान वो भी born अगेन था, उद्धार प्राप्त था, मेरे ही चर्च का सदस्य था, युवा सदस्य था, संडे स्कूल में मुझसे जूनियर क्लास में पढ़ता था। उससे बात क्यों ना करूँ? आज भी मुझे नहीं मालूम है कि उससे बातचीत को क्यों मनाही थी, लेकिन अनिल कपूर के कारण मेरी बहुत बार पिटाई हुई थी। ना तो पापा पीटने से रुके, न ही मैं उससे बात करने से रुका। लेकिन एक फर्क यह आया कि खुले बात करने के बदले मैं चोरी छुपे बात करता था। आज यहाँ पर जितने पिता लोग हैं, और आज भी मुझे नहीं मालूम कि वे मुझे मना क्यों करते थे। मैं उस समय दसवीं में था, वो नवीं में था। दसवीं नवीं में किसी बच्चे को देख के ये अनुमान नहीं होता है कि वो कल को विश्वास त्याग कर देगा या कहीं और चला जाएगा। तो फिर क्या कारण था, मुझे नहीं मालूम है। और आज पापा 92 साल के हो गए हैं, उनसे यदि मैं पूछूँ कि आप ऐसा क्यों करते थे, तो उनको याद भी नहीं होगा कि वो ऐसा करते थे। यह घटना मैंने इसलिए बताई है कि इस तरह की घटना सिर्फ मेरे साथ नहीं घटी है। आज जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से कई लोगों का यही अनुभव रहा है कि माँ बाप उनको जबरदस्ती मारते हैं, पीटते हैं, कूटते हैं। ज्यादातर लोग पिता हैं जो ये करते हैं, लेकिन कुछ माएँ भी अपने पति से दो कदम आगे रहती हैं इसमें। क्यों क्यों करते हैं? आप कहेंगे कि बच्चे को, बच्चा गलत कर रहा था, गलत कार्य कर रहा था। तो मेरा सवाल यह है, आपको मालूम है कि बच्चा गलत कर रहा था, आपको मालूम है कि गलती क्या थी, बच्चे को मालूम है क्या? आज जितने पिता और माता प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उनसे मैं पूछना चाहता हूँ, अनुशासन गलत नहीं है, अनुशासन जरूरी है। मैं भी अपने बच्चों को कड़े अनुशासन में रखता था। पापा यदि बेल्ट से मेरी पिटाई करते थे तो मैं अपने बेटे और बेटी की पिटाई बिजली के तार से करता था। लेकिन उसके पहले उनको बुलाकर बताता था, बेटा मैंने फलाना काम तुमको मना किया था। बाकायदा मुस्कुराते हुए, आप मेरे बच्चों से पूछ सकते हैं।
बुला के जरा उनसे पूछ लीजिए कि पापा जो है वो आपको अनुशासन में लाते थे, कैसे करते थे? वो बताएँगे कि पापा कुर्सी पे आराम से बैठ जाते थे, बड़े प्यार से बुलाते थे, उसके बाद पूछते थे कि बेटा तुमने ऐसा किया क्या? पहले तो पूछते थे ऐसा किया क्या, उसके बाद बताते थे कि तुमने जो किया मैंने मना किया था, फलाने कारण से मना किया था, किया था या नहीं किया था। तो जब वो बोलते थे कि मैंने किया, तो कई बार पहले अवसर पर मैं छोड़ देता था, बिजली का तार या हंटर दिखा के बोलता था कि ठीक है, इस बार मैं तुमको छोड़ रहा हूं, आगे मत दोहराना। बच्चे कई बार दोहराते थे। इस बार उनको फिर से मुस्कुराते हुए बुला के शांत स्वर में समझाने के बाद हथेली पर या पृष्ठ भाग पर, जहां प्रभु ने काफी जो है मसल्स रखे हैं, पिटाई करता था। कई बार बच्चों से लोग पूछते थे कि तुम्हारे डैडी जो है मुस्कुराते हुए बुलाते हैं और फिर जो है तुमको सजा देते हैं, काहे के लिए ऐसा करते हैं? तो बच्चे बोलते थे हमको और अच्छा बच्चा बनाने के लिए करते हैं। ये बात भी मैंने उनको समझाई थी कि तुमको दर्द देने में मुझे कोई खुशी नहीं होती है, लेकिन गलत काम मत करो। एक बार तो अपने बेटे को अनुशासित करते हुए मुझे रोना आ गया। क्यों? इसलिए कि जब मैंने उसके हाथ पर मारा तो उसको इतना दर्द हुआ कि दर्द के मारे मुझसे ही लिपट गया और रोने लगा। मुझसे घिन नहीं किया, उसके हाथ में मैंने चोट पहुंचाई है, उसके लिए घिन नहीं किया, बल्कि लिपट गया, क्योंकि उसको मालूम है कि उसके जीवन में स्नेह का स्रोत उसके माँ-बाप हैं। तो इसलिए मैं ये नहीं कह रहा कि अपने बच्चे को अनुशासित ना करें, मैं ये नहीं कह रहा कि उसको सजा ना दें। मेरा सवाल यह है कि बच्चे को भले और बुरे के बीच में अंतर आपने पहले बताया क्या? वो जो कर रहा है वो यदि गलत है तो क्यों है? नीति वचन चौथे अध्याय के पहले पद में हम पढ़ते हैं, हे मेरे पुत्रों, और याद रखें ये पुत्रों पुत्रियों दोनों के लिए है। हे मेरे पुत्रों पुत्रियों, पिता की शिक्षा सुनो, समझ प्राप्त करने में मन लगाओ, क्योंकि मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है।
ये उत्तम शिक्षा क्या होती है? उत्तम शिक्षा का मतलब यह है कि बच्चे को जो बातें जाननी चाहिए उसे आपने बच्चे के स्तर पर बच्चे को समझ में आए ऐसी भाषा में और ऐसी शैली में सिखाया है, समझाया है। आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल, डंडे से या बेंत जब मैं लगाता हूँ उसको तो यही तो कर रहा हूँ। यदि आप सिर्फ बेंत लगाते हैं तो आप ये नहीं कर रहे हैं, आप परमेश्वर के सामने अपराधी हैं। और यदि बिना बच्चे को उत्तम शिक्षा दिए या उत्तम शिक्षा दिए बिना और बच्चे की गलती समझाए बिना यदि आप बच्चे को मारते हैं, पीटते हैं और कूटते हैं, तो यकीन मानिए कि पहले तो उस बच्चे के मन में आपके विरुद्ध बलवा आएगा, रिबेलियन आएगा। और ये रिबेलियन या बलवा जब बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा तो उसके बाद घिन में बदल जाएगा। और घिन में बदल जाने के बाद पहला मौका जो उसको मिलता है, उस मौके पर आपका बेटा या बेटी आपको लात मार के अलग हो जाएगा या अलग कर देगा। इसको हल्के से ना लें। मैंने जीवन में इस तरह के सैकड़ों केस देखे हैं और मेरे लेखों के द्वारा हजारों लोगों को मदद मिली है कि वे ये जो गलती कर रहे हैं इस गलती को सुधार सकें। तो आज यहाँ पर जितने पिता लोग हैं और जितनी माताएँ प्रभु का वचन सुन रही है, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, पहले उत्तम शिक्षा, बाद में अनुशासन। फिर से सुन लें, पहले उत्तम शिक्षा, बाद में अनुशासन। बिना अनुशासन के उत्तम शिक्षा से कुछ नहीं होता। सर्वोत्तम उदाहरण है एली। एली के लड़के नंबर वन लुच्चे और लफंगे थे।
पुराने नियम में परमेश्वर ने व्यवस्था दी थी कि यदि किसी का बेटा यदि लुच्चा या लफंगा है तो उसको न्याय आसन के सामने लाया जाए और न्यायी लोग उसके जीवन के बारे में सुनने के बाद न्याय की घोषणा करे और उस घोषणा के अनुसार उसको सजा दें। एली ने ऐसा किया क्या? नहीं किया। अरे बेटा ऐसा क्यों करते हो, वैसा क्यों करते हो? अरे बच्चे से पूछ रहे हो, बच्चे से पूछ रहे हो कि तुम ऐसा क्यों करते हो? ये अपने आप में कमजोरी की निशानी है। जो भी माँ बाप बच्चों से पूछते हैं क्यों बेटा तुम पढ़ते क्यों नहीं हो, तुम टाइम पे खाना क्यों नहीं खाते, इसका मतलब है कि आपके शरीर में सबसे महत्वपूर्ण जो अवयव है वो मिसिंग है, चाहे पुरुष हो या स्त्री हो। उसके शरीर में सबसे महत्वपूर्ण अंग या अवयव है रीढ़ की हड्डी। एली के रीढ़ की हड्डी नहीं थी, इसलिए उसने अपने लफंगे पुत्रों को मनमाना जीना, जीने और मनमाना लूटने और मनमाना व्यभिचार करने दिया, जबकि व्यवस्था में परमेश्वर ने इसके लिए प्रॉपर व्यवस्था दी थी। तो इस कारण यदि सिर्फ उत्तम शिक्षा दो, अनुशासन ना दो, तो आपके बच्चे बर्बाद हो जाएँगे, गारंटी है। एली इसका सर्वोत्तम उदाहरण है। शिक्षा ना दो और सिर्फ सजा ही सजा दो, सिर्फ अनुशासन करो, मारपीट करो, तो भी आपका बच्चा बर्बाद हो जाएगा। प्रभु की दया है कि इन बर्बाद होने वाले या हुए बच्चों में से कुछ बच गए या वापस आ गए। मैं उनमें से एक हूँ जो अति भयानक अनुशासन, लेकिन शिक्षा कुछ नहीं, कुछ नहीं समझ में आता कि ऐसा क्यों, मारा क्यों जा रहा, पीटा क्यों जा रहा है। ये प्रभु की दया है कि जीवन में रिबेलियन या बलवा करने के बाद मैं आत्मिक जीवन में वापस आ गया। मैं जब नाइन्थ में पहुँच गया था तब तक सभी लोग ये टिप्पणी करते थे कि नंबर वन बलवाई है।
जब मैं हायर सेकेंडरी में पढ़ रहा था, तब एक कैनेडियन मिशनरी ने मेरे बारे में पब्लिकली डिक्लेयर किया कि नंबर वन बलवाई है। इसे सुनकर एक कम्युनिस्ट आदमी तो बहुत खुश हो गया। अरे हाँ, शिविर जहाँ पर सेवा करता है शिवपुरी, उसी शिवपुरी में था वो। उसने तुरंत मुझे लिखा, मैंने सुना है कि तुम नंबर वन बलवाई हो, हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत है। वो चाहता था कि मैं कम्युनिस्ट पार्टी को ज्वाइन कर लूँ, उनको तो बलवाई लोगों की ज़रूरत थी उस समय। बीएससी फ़र्स्ट ईयर में प्रभु ने मेरे दिल को स्पर्श किया। मुझे उस बलवे से वापस प्रभु वापस ले आए, नहीं तो मैं हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद हो गया होता। और मैं सैकड़ों ऐसे लोगों को व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ जो बर्बाद हो गए थे, जिनको वापस लाने में प्रभु ने मेरी मदद की। और मैं ऐसे हज़ारों लोगों के बारे में जानता हूँ जिन्होंने कैंप्स में या कॉन्फ्रेंसेस में मेरे क्लासेस अटेंड करने के बाद इस बात को पहचाना कि मेरे बाप ने तो गलत किया, मेरी मैयों ने तो गलत किया, अब मैं क्यों प्रभु से, माँ बाप से बलवा करके प्रभु से भी दूर चला जाऊँ, और वे लोग विश्वास में वापस आ गए। तो आज जितने पिता और माता प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उनसे पहला अनुरोध यह है, जब प्रभु का वचन कहता है मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है, तो बच्चों के पालन पोषण में, जो कि संपुष्ट परिवार का हिस्सा है, बच्चों के पालन पोषण में पहला कदम उनको उत्तम शिक्षा देना है। इस उत्तम शिक्षा में क्या-क्या है इसको हम विस्तार से देखेंगे, लेकिन फिर से मैं दोहराना चाहता हूँ, यदि सिर्फ़ उत्तम शिक्षा देते हैं, अनुशासन नहीं करते जैसे एली ने किया, तो आपके बच्चे बर्बाद हो जाएँगे। ऐसे इतनी भयानक ज़िंदगी वे लोग बिताएँगे कि इवन प्रभु उनका संहार कर देंगे। दूसरी ओर यदि उत्तम शिक्षा ना दें, सिर्फ़ अनुशासन ही अनुशासन करें, तो भी आपके बच्चे बर्बाद हो जाएँगे। इसके बारे में नया जीवन, न-, नया नियम, इवन पुराने नियम में काफी बातें हैं, नया नियम काफी कुछ कहता है, लेकिन पिता लोग और माता लोग जब प्रभु का वचन पढ़ते हैं और जब इन पदों पर आते हैं तो आँख मीच के पढ़ते हैं।
इफिसियों की पत्री छठे अध्याय के चौथे पद में हम देखते हैं, इफिसियों की पत्री छठे अध्याय के चौथे पद में, हे बच्चे वालों, अपने बच्चों को रिस ना दिलाओ। ये रिस ना दिलाने का क्या मतलब है, विस्तार बाद में हम देखेंगे। जैसा मैं इन दिनों याद दिला रहा हूँ, इन विषयों का विस्तार से अध्ययन करेंगे। यहाँ इंस्टेंट शिक्षा जैसी कोई चीज नहीं है। संपुष्ट परिवार अपने आप में एक व्यापक विषय है और हम पूर्ण व्यापकता से ही उसका अध्ययन करेंगे। तो ये रिस्क दिलाने का मतलब एग्जैक्ट क्या है ये हम बाद में देखेंगे, लेकिन यहाँ एक बात क्लियर है, बच्चों को इरिटेट नहीं करना है, रिस्क नहीं दिलाना है, क्रोध नहीं दिलाना है। बच्चे से यदि बात करनी है, यदि वो जो कर रहा है या कर रही है वो यदि गलत है और यदि आप नहीं चाहते कि आपका बच्चा ऐसा करे, तो पहले उसको बुलाकर बैठाकर उत्तम शिक्षा दीजिए। कितने लोग हैं यहाँ पर, कितने माँ-बाप हैं जिन्होंने इस पद को गंभीरता से लिया है? अरे गंभीरता से लेने की छोड़िए, कितने माँ-बाप हैं जिनको मालूम है कि बाइबल में इस तरह का एक पद है? वही तो मैं कह रहा था कि जब इस तरह के व्यावहारिक जीवन संबंधित पद आते हैं तो हम में से ज्यादातर लोग आँख मीच के बाइबल पढ़ते हैं। एक और पद है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ और वो है कुलुस्सियों तीसरा अध्याय। कुलुस्सियों तीसरे अध्याय के इक्कीसवें पद में हम देखते हैं, कुलुस्सियों तीसरा अध्याय इक्कीसवां पद, हे बच्चे वालों अपने बच्चों को तंग ना करो। हिंदी में बालकों को आया है, जो एक्चुअली लड़के लड़की दोनों को शामिल करके बनाया गया एक शब्द है। हे बच्चे वालों, उनको तंग मत करो। एक जगह लिखा है रिस मत दिलाओ, एक जगह लिखा है तंग मत करो, जो इस बात को याद दिलाता है कि बिना उत्तम शिक्षा, शिक-, उत्तम शिक्षा दिए बिना यदि आप अनुशासन देते हैं तो आपका बच्चा बर्बाद हो जाएगा। दूसरी ओर बिना अनुशासन के यदि आप उत्तम शिक्षा देते हैं तो आपका बच्चा बर्बाद हो जाएगा। जीवन में उत्तम शिक्षा और अनुशासन के बीच में एक संतुलन होना चाहिए।
यहाँ शिक्षा क्यों नहीं कहा गया? क्यों क्यों उत्तम शिक्षा कहा है? इसके पीछे भी एक कारण है जो हमें समझ लेना चाहिए। जाने अनजाने बच्चों को शिक्षा हम हर दिन दे रहे हैं। जैसे पति पत्नी बैठकर दूसरों की बुराई करते हैं तो उसके द्वारा बच्चों को ये शिक्षा मिलती है कि अच्छा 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 अच्छा, दूसरे की बुराई करना जो है ये एक अच्छा काम है जिसके लिए अनुमति है, क्योंकि मम्मी डैडी करते हैं तो फिर अनुमति है, और जिसमें बड़ा आनंद भी आता है। तो अच्छा कार्य है, अनुमति है, आनंद आता है। इसलिए प्रभु के वचन में शिक्षा के बदले उत्तम शिक्षा कहा गया है। हम जो कुछ करते हैं उसके द्वारा बच्चे को शिक्षा मिलती है। यदि एक भाई अपने कपड़ों को बेतरतीब इधर उधर डाल देता है और जब कपड़े बदलने की बात आती है तो चिल्ला चिल्ला कर पत्नी को याद करता है, कपड़े कहाँ हैं, कपड़े कहाँ हैं, पैंट कहाँ है, यहीं कहीं तो मैंने डाला था। तो आपका बेटा और आपकी बेटी ये सीख लेते हैं कि अनुशासन की क्या जरूरत है, जब चिल्लाकर दूसरे का, दूसरे से गुलामी करवाई जा सकती है तो फिर अनुशासन की क्या जरूरत है। तो आप जो लापरवाही अपने जीवन में कर रहे हैं उसके द्वारा अपने बच्चे को शिक्षा दे रहे हैं। बहनें कहेंगी कि हाँ ब्रदर बताइए उनको, बताइए। बहनों से भी मैं कहना चाहता हूं, यदि आप अपने जीवन में अनुशासनहीनता करती हैं तो आप उसके द्वारा अपने बेटे बेटी को शिक्षा दे रही हैं। आप पूछेंगे बहनों के जीवन में अनुशासन? जी हाँ, बहनों के जीवन में भी अनुशासनहीनता होती है। पचास तरह की अनुशासनहीनता है। एक छोटी सी बात बता दूं तो बहुत सारी बहनें हैं जो चौबीसों घंटे टीवी सीरियल से चिपकी रहती हैं। फेविकोल जो लकड़ी चिपकाने के काम में आती है, फेविल, फेविकोल का शायद आविष्कार ही ऐसे हुआ है जब लोगों ने देखा कि किस तरह से जो है एक व्यक्ति टीवी से चिपक सकता है। आपका बच्चा, आपकी बच्ची उससे एक बात समझ जाते हैं, टीवी हो तो जिंदगी है, बाकी सब बेकार है। आज करे सो काल कर, काल करे सो परसों, इतनी जल्दी क्या पड़ी है, अभी पड़े हैं बरसों। यदि कपड़े धोना है, घर में झाड़ू लगाना है, किचन में साफ सफाई करनी है, खाना बनाना है, और भी पचास काम करने हैं, लेकिन यदि मैयो फुल टाइम टीवी से चिपकी रहती है तो यही फिलॉसफी तो बच्चा सीखता है या बच्ची सीखती है कि आज करे तो काल सर, काल करे तो परसों, इतनी जल्दी क्या पड़ी है।
तो प्रभु का वचन शिक्षा के बदले उत्तम शिक्षा शब्द का जो प्रयोग करता है, उसके पीछे कारण यह है कि शिक्षा तो हम सब दे रहे हैं, हम जो कुछ कर रहे हैं उसके द्वारा, माँ-बाप जो कुछ कर रहे हैं उसके द्वारा, और माँ-बाप जो कुछ नहीं कर रहे हैं उसके द्वारा बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं, बच्चे शिक्षा पा रहे हैं। ये नहीं है जो शिक्षा उनको देनी है, उनको जो शिक्षा देनी है वो है उत्तम शिक्षा, जहाँ आप उनको बुलाकर बताएँ कि बेटा भले और बुरे में क्या अंतर है, भला क्यों चुनना है, बुरा क्यों हमको बर्बाद कर देता है, और भले और बुरे में अंतर कैसे समझे। और देखो फलाने को देखो, उसने जीवन में बुरा ही बुरा चुना है, वो बर्बाद हो गए। इस तरह से जब आप बच्चे को वो जो नसेनी है उसकी पहली सीढ़ी चढ़ाएँगे, दूसरी सीढ़ी चढ़ाएँगे, तीसरी सीढ़ी चढ़ाएँगे, उसके साथ साथ आवश्यक अनुशासन भी देते जाएँगे, तब आपका बच्चा अपने जीवन में संपुष्ट होगा या बच्चे संपुष्ट होगी। और जब आपका बच्चा या बच्ची संपुष्ट होगी तो आपका परिवार संपुष्ट होगा, और आपका परिवार संपुष्ट होगा तो आपका पारिवारिक जीवन संपुष्ट होगा। इन बातों को समझने के लिए प्रभु हम में से हर व्यक्ति की मदद करे। मेरा मोबाइल नंबर मैं फिर से बता दूँ, triple nine five one nine eight six nine zero. पुनः triple nine five one nine eight six nine zero. मुझे एक व्हाट्सएप संदेश भेजकर, यदि आप उधर शिविर ने ये नंबर कमेंट बॉक्स में डाल दिया है, तो अनुशासन का अच्छा असर होता है ना लोगों के ऊपर। शिविर को मैंने शिक्षा भी दी थी, अनुशासित भी किया था, देखा उसका असर क्षण भर में दिख गया। तो मुझे एक संदेश भेजिए, इलेक्ट्रॉनिक बुक मांगिए, मैं आपको भेज दूँगा। एक मिनट में डाउनलोड हो जाएगा, दस मिनट से कम में समय में आप पढ़ लेंगे। आपका जीवन, क्योंकि ये मेरा वचन नहीं है, प्रभु के वचन की व्याख्या है, आपके जीवन अनुग्रह से भर जाएगा। इन बातों को समझने के लिए प्रभु हर तरह से आपकी मदद करे। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं।
उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।